हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों आज एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हुआ हूं। आज की वीडियो जो है ये फर्स्ट सेमेस्टर वालों के लिए है, न्यूज है, कुछ एग्जामिनेशन फॉर्म से रिलेटेड है। तो इसके अंतर्गत कुछ चीजें हैं जिसको आपको जानना जरूरी है। अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं तो ये वीडियो आपके लिए खास होने वाली है। तो आप लोग वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को शुरू से अंत तक बने रहे, क्योंकि इसके अंतर्गत कुछ क्राइटेरिया मैं आपको बताऊंगा। फॉर्म भरने से लेकर क्राइटेरिया आपको दिखाऊंगा, क्या है, कैसे है, किस हिसाब से, तो वो सारी बातें मैं अपनी वीडियो के माध्यम से करूंगा और कैसे क्या है ये सारी चीजें। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अब यहां पे देख सकते हैं कि न्यूज है जो एग्जामिनेशन फॉर्म है for semester BA BSc BCom है, तो उन्हीं से रिलेटेड कुछ अपडेट्स है, सोचो आपको रूबरू करा दूं। खैर मेरे पास कुछ अपडेट आई है दोस्तों, उसको भी मैं बात करूंगा, लेकिन कुछ नोटिस भी आई है पूर्वांचल विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर। तो खैर मैंने वेबसाइट से उसको डाउनलोड भी किया है और डाउनलोड करके आप तक ला रहा हूं। तो आप लोग पहले वीडियो को देखिए, समझिए, तो आपको आसानी से हर चीज समझ में आ जाएगी। खैर ये ऑफिशियली वेबसाइट पर एक अपडेट है फॉर्म को लेकर, और फॉर्म को मैं आपके सामने पूरा ओपन भी करूंगा। ठीक है दोस्तों, तो जो ये नोटिस है आप देख सकते हैं कि नोटिस ऑलरेडी मैंने यहाँ पे खोला है, लेकिन थोड़ा सा नेट का इश्यू है, तो ये फॉर्म जो है अभी नोटिस क्या है कैसे है मैं पूरी बातें नोटिस में करता हूं। तो खैर इसको बड़ा कर लेता हूं, लेकिन ये लैंडस्केप होने की वजह से नोटिस क्लियर नहीं हो रही है। तो मैंने नोटिस को डाउनलोड भी किया है दोस्तों। ये नोटिस को आप देख सकते हैं कि यही नोटिस है, ऐसे द्वारा समन्स संबंधित सूचित किया था कि राष्ट्रीय वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल में स्नातक प्रथम वर्ष सेमेस्टर बीए बीएससी बीकॉम संस्थागत और रजिस्ट्रेशन करने और परीक्षा ऑनलाइन फॉर्म भरे जाने के शुल्क जमा करने के आवश्यक परिणाम होगा। यानी आपको रजिस्ट्रेशन व सत्यापन, अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप फिर से अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं 19 तारीख से, आज से लेकर 31 तारीख तक। फिर फॉर्म को भर सकते हैं एक, एक से लेकर 3 तक ऑनलाइन जो फॉर्म भरे जाएंगे उसको सत्यापन है। फिर ये सारी चीजें फॉर्म को भरने के लिए दोस्तों आपको ऑफिशियली वेबसाइट पर आ जाना है। तो मैं खैर आपको ऑफिशियली वेबसाइट पर भी लिए के चलता हूं, थोड़ा सा नेट का भी कुछ इश्यू है तो मैं आपको फॉर्म को दिखाता हूं दोस्तों। ये देख सकते हैं कि यहां पर न्यू रजिस्ट्रेशन है, नया रजिस्ट्रेशन अगर आप करना चाहते हैं तो यहां पर आप क्लिक करिए। तो खैर मैं इसको भी ओपन कर लेता हूं, तो आपको एक न्यू टैब पर मैं इसको लेकर जाता हूं दोस्तों।
थोड़ा जो एक्स्ट्रा टैब्स हैं उनको मैं बंद कर दूं। और दूसरा रिप्रिंट को लेकर है, ठीक है दोस्तों, इसको भी मैंने ओपन कर लिया। और ये तो यहाँ पर एग्जामिनेशन फॉर्म सेशन, इसको भी मैं ओपन कर लेता हूं। तो मैंने कहा बारी बारी से तीनों टैब को ओपन किया हुआ है। अब तीनों टैब में क्या है, कैसे है, वो मैं पूरी बातें यहां पर बताऊंगा। जो पहला टैब है दोस्तों, जो पहले टैब में कह रहा है कि रजिस्ट्रेशन करने के लिए, वो ऑलरेडी मैंने पहले भी वीडियो बनाया है, तो वो मैं आपको दिखाता हूं। ये देख सकते हैं कि ये रजिस्ट्रेशन करने के लिए सारा क्राइटेरिया सेम है, कोई इसमें बदलाव नहीं है, लेकिन पासवर्ड, यूजर, ये सारी चीजें। दूसरा, आपको यूजर और पासवर्ड डालकर इसको ओपन करना होगा। अब जो यूजर और पासवर्ड आपको मिला होगा उसके बाद तो वो आपका जो है यहां पर डलाएगा। तो खैर मैं आपको किसी का रजिस्ट्रेशन फॉर्म डालकर उसको भी दिखाता हूं। दोस्तों देख सकते हैं यूजर नेम और पासवर्ड मैंने फिल कर दिया है, जो यहां पर फिल करना था वही मैंने वहां पर डाल दिया है। तो खैर मैं इसको भी जो है क्लिक करता हूं, लॉगिन करता हूं। जैसे ही मैं लॉगिन करता हूं वो आपके सामने फॉर्म खुलकर आ जाएगा। तो खैर फॉर्म भी खुलकर जा जाएगा, मैं पूरी बातें आपको दिखाता हूं। तो आने के बाद जैसे ही फॉर्म आएगा उसके बाद फॉर्म में जो है आपको यहां देगा कि dear candidate please ask your college to add the vocational, यानी यहां ये कह रहा है कि दोस्तों जो है कि डियर कैंडिडेट आप अपने स्कूल यानी अपने कॉलेज से वोकेशनल सब्जेक्ट को ऐड करने के लिए कहा है, पूछे, please ask your college to add vocational subjects first. आप उसके बाद इन चीजों को कर सकते हैं दोस्तों। अब ये थोड़ी देर के बाद ये फॉर्म एक्टिव होगा, तो बस आप लोग थोड़ा सा वेट कर लीजिए, क्योंकि कुछ सिस्टम का भी इशू है और कुछ नेट का भी इशू है। अगर तब तक इस बीच वीडियो को लाइक कर दे और जो लोग मेरे चैनल पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। और अगर अपना फॉर्म आपको फिल कराना है तो Fatima Infotech Solution पर आना ना भूले और आप लोग फॉर्म को जो है ओनली ट्वेंटी रुपीज में अपने फॉर्म को फिल करा सकते हैं, जिसके चार्जेस बहुत कम है। आप लोग चाहे तो दुकान पर आ सकते हैं, चाहे बाई व्हाट्सएप के थ्रू कांटेक्ट कर लीजिए, चाहे कॉल कर लीजिए, आपको सारी हेल्प की जाएगी। तो खैर दोस्तों ये आ गया है, तो मैं फॉर्म को जो है खोल दिया, देख सकते हैं कि मैंने ओके किया तो ये फॉर्म पूरा मेरे सामने खुलकर आ चुका है। अब इसमें जो भी है सब कुछ डिटेल्स ऑलरेडी भरी हुई है, सिर्फ आपको सब्जेक्ट को चूज करना है। ये कॉलेज का नाम, या आपको किस फैकल्टी के हैं वो चूज करना है। अगर आप बीकॉम के हैं, बीए के, वो है। खैर ये थोड़ा सा भी वेबसाइट में कुछ इशू आ रही है दोस्तों, ये जो है वेबसाइट एक दो दिन में सही हो जाएगी, तो वो सारी चीजें आपकी क्लियर हो जाए। बस एक दो दिन में ये फॉर्म आपका एक्टिव कर दिया जाएगा। होप you दोस्तों मेरी बात समझ में आ रही होगी आपको, और अगर कोई क्वेश्चन है तो उसको भी बताइए, मैं उसको भी क्लियर करूंगा। क्या फैकल्टी है, ओन है या अदर, खुद की फैकल्टी है या अदर एफ है। तो अगर आपकी खुद की फैकल्टी है तो ओन फैकल्टी पे क्लिक करिए, अदर फैकल्टी में आप हैं तो अदर फैकल्टी को चूज करिए।
खैर ये धीरे धीरे खुल रहा है दोस्तों, आप देख सकते हो ये बाहर आ गया है। तो आप लोग मेरी बात समझ में आ गई होगी। मैं इसको फिर से जो है लॉग इन कर रहा हूं, ऑलरेडी यूजर नेम पासवर्ड डला हुआ है। अभी आ जाएगा तो मैं इसको थोड़ा सा वेट कर लूं, दो मिनट वेट करिए दोस्तों, ये फॉर्म आपके सामने खुल जाएगा। काफी आसान है, तो आपको ये जो है चीजें क्लियर होंगी। मैं देखिए जैसे ही करके उसके बाद नीचे आ रहा हूं, फिर यहाँ अदर फैकल्टी है, ये एक्टिव नहीं हुआ, अब ये एरर हो जाए क्योंकि अभी ये इसका रीजन ये है कि वेबसाइट का अपडेशन चल रहा है। अब यहाँ पे फैकल्टी ऑफ कॉमर्स ये हो गया। अब इसमें से ओन सब्जेक्ट कौन सा है, अदर है कि ओन है, आपका अदर अगर फैकल्टी से जुड़ना है क्योंकि माइनर और उसके अकॉर्डिंग जो है चलना है। अब ये देखिए दोस्तों थोड़ा सा वेबसाइट का जो है कुछ एरर भी आ रहा है, ये आ गया। और यहाँ से अदर फैकल्टी के अंदर कौन कौन से हैं तो वो आपको यहाँ से एक सब्जेक्ट लेना होगा, कौन से किस बेस पर है, उर्दू में है कि उर्दू लेंगे, जो भी है। उसके बाद यहाँ पर देखिए माइनर सब्जेक्ट्स है, आप इसको क्लियर करेंगे। उसके बाद माइनर्स में आपको कुछ सब्जेक्ट चूज करना है। अब एक ये है, फिर यहाँ पे चूज वन, वो सारी चीज। उसके बाद सेव फॉर्म को क्लिक कर देंगे तो फॉर्म आपका कंफर्म हो जाए। लेकिन इन चीजों को क्लियर करके तब फाइनल करें। तो खैर दोस्तों ये बात मेरी समझ में आ चुकी होगी, ये फॉर्म एक दो दिन में ठीक हो जाएगा, आसानी के साथ सारी चीजें कर सकते हैं। तो मिलता हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए घर पे रहे और फॉर्म को फिल कराने के लिए Fatima Infotech Solution पर आना ना भूलें, जिसके चार्जेस ट्वेंटी रुपीज है। तो होप you दोस्तों मेरे द्वारा दी जानकारी कैसी लगी। मिलता हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए घर पे रहें, सुरक्षित रहें।